तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास मिनी dc motor है और ये motor हमारी बिल्कुल भी घूम नहीं रही है। ये देखिए, एक बार मैं आपको सप्लाई दे के भी चेक करा दूं। तो ये मेरा टेस्टिंग डिवाइस है, तो इसकी मदद से जब हम इसको सप्लाई देते हैं तो यहाँ पे ये motor बिल्कुल भी हमारी घूम नहीं रही है। वहीं मेरे पास एक और motor है, ये motor हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। देखिए इस तरीके से जैसे मैंने इसको लगाया तो यहाँ पे ये motor फर्स्ट क्लास काम कर रही है, बट ये वाली motor हमारी काम नहीं कर रही है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम कभी आपके साथ में भी आ जाए कि आपकी motor धीरे धीरे घूम रही है या फिर ज़्यादा शोर कर रही है या फिर बिल्कुल भी घूम नहीं रही है, तो किस तरीके से इस प्रॉब्लम को चेक करना है, किस तरीके से रिपेयर करना है, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। फ्रेंड्स, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, आपके पास motor चाहे छोटे साइज की हो या बड़े साइज की हो, सभी motor के अंदर रिपेयरिंग का सेम प्रोसेस रहेगा। तो यहाँ पे अब इस प्रॉब्लम को चेक करने के लिए सबसे पहले हमें इस motor को खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए आप देख सकते हो, एक तो लॉक हमारा यहाँ पे है और एक लॉक हमारा यहाँ पे दे रखा है। तो इसको आप किसी पतले पेचकस की मदद से इस तरीके से आपको उठाना है। ये देखिए, इस तरीके से हम इसको उठा लेंगे। ये देखिए, इस पत्ती को हमें इस तरीके से उठाना है, दोनों साइड की पत्ती को हम इस तरीके से उठाएंगे। ये देखिए, मैंने उठा लिया। अब हमें क्या करना है, एक बार इसको मैं साइड में रख दूं। तो अब हमें क्या करना है, इस तरीके से इसको यहाँ से प्रेस करना है, ठीक है। इस तरीके से हल्के से प्रेस करना है तो ये चीज़ें हमारी ऊपर आ जाएगी। और अब हमें इसको इस तरीके से अलग कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक motor के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं। इस तरीके से ये देखिए, ये हमारी मेन motor है और यहाँ पे ये इसकी पत्ती दे रखी है। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो पत्ती है ना, कई बार यूज होते होते इसकी पत्ती फैल जाती है या फिर कई बार इसके अंदर कार्बन आ जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे इस motor को करंट नहीं मिलता। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो पत्ती है आप देख सकते हो पत्ती के ऊपर कितना कार्बन लगा हुआ है। तो सबसे पहले आपको पत्ती को किसी पतले ब्लेड से इसके कार्बन को साफ करना है। तो यहाँ पे देखिए, इस तरीके से मेरे पास इस टाइप का ये ब्लेड है और हमें क्या करना है, इस तरीके से पहले नेल को हमें अंदर की तरफ डालना है और अंदर की तरफ डालने के बाद पत्ती को इस तरीके से साफ करना है। देखिए इस तरीके से अगर आप ऐसे करोगे तो ये पत्ती हमारी मुड़ जाएगी, साफ नहीं होगी और टूट भी सकती है। तो इसलिए आपको नाखून को इस तरीके से पहले फंसा लेना है और इस तरीके से हमें कार्बन को साफ करना है। इस तरीके से आपको कार्बन को साफ करना है, क्योंकि कार्बन की वजह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस टाइप की dc motor के अंदर प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से साफ कर लेनी है। कि मैंने दोनों साइड की motor की पत्ती को इस तरीके से साफ कर लिया और आप देख सकते हो कि अब इसके अंदर चम, हल्की सी चमक आ गई है। अभी तक ये कुछ मैली मैली सी दिखाई दे रही थी। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इन पत्तियों को साफ कर लेना है और पत्ती को तरीके से साफ करना है, आपकी पत्ती मुड़नी नहीं चाहिए ज़्यादा। तो यहाँ पे ये हो गया हमारा, इस टाइप से ये हमने साफ कर लिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है कि ये जो पत्ती होती है ना, हमारे इस वाले पॉइंट पे आती है। ये जो आप पॉइंट देख रहे हो यहाँ पे ये पत्ती आके टच होती है। तो यहाँ पे इस पॉइंट को भी हमें इस तरीके से ब्लेड से साफ करना है।
ये हल्का हल्का आपको ब्लेड मारना है, ज़्यादा जोर से आपको नहीं मारना, बस हल्का हल्का जो इसके ऊपर का कार्बन है वो हमारा साफ हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसके ऊपर के कार्बन को साफ कर लिया है। इतना काम हमने कर लिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है, इतना काम करने के बाद हमें अब इसको दोबारा से फिट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस तरीके से motor को इस तरीके से डालेंगे और motor को डालने के बाद इसको इस तरीके से प्रेस करना है, ठीक है। ये आगे की तरफ हमारा प्रेस होना चाहिए। देखिए मैं तरीका भी आपको बता रहा हूँ, क्योंकि गलत तरीके से आप करोगे तो फिर नहीं होगा। इस तरीके से करने के बाद हमें इसको यहाँ पे डालना है, इस तरीके से देखिए बीचों बीच हमें डालना है। ये देखिए इस तरीके से आपको देख लेना, बीचों बीच हमारी चीज़ें चलेगी और ये लोग हमारे बिल्कुल साथ में आ चुके हैं। और यहाँ पे इस तरीके से हमें अब इसको अंदर की तरफ डालना है। तो यहाँ पे ये लोग आ गया हमारा। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे ये जो पॉइंट है इसको फिर से किसी पेचकस से इस तरीके से दबा देना है। देखिए इस तरीके से हम दबा देंगे, ये हमने इसको इस तरीके से दबा दिया और इसको भी हम इस तरीके से दबा देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे मैंने इस motor को दोबारा से पैक कर दिया है। तो इसी तरीके से आपको दोबारा से पैक कर देना है motor को। तो यहाँ पे हमने motor को दोबारा से पैक कर लिया है। तो चलिए अब इसको हम दोबारा से सप्लाई दे के चेक करते हैं कि जो हमारी motor है अब काम कर रही है कि नहीं कर रही। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से सप्लाई जोड़ रहा हूँ, देख सकते हो कि अब हमारी motor बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि ये motor चलने के बाद ना शोर बहुत ज़्यादा मचा रही है। तो जब भी आपकी motor बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लगे तो आपको क्या करना है, इस तरीके से देखिए ये मेरे पास सिलाई मशीन का ऑयल है, इसको आपको यूज करना है। कहाँ पे हम लगाएंगे, ये एक तो हमें आगे की तरफ हल्का सा ऑयल डालना है। ये देखिए इस तरीके से हम हल्का सा ऑयल डालेंगे इस तरीके से। ये चीज़ें आपको कर लेनी है। जब भी आपकी कोई भी छोटी बड़ी motor हो, चाहे पंखे की motor हो या कूलर की motor हो या फिर इस टाइप की छोटी motor हो, इसके अंदर आपको इस तरीके का मशीन का ऑयल डाल लेना है, या फिर आपके पास मोबिल वगैरह हो तो वो भी डाल सकते हो। ये मशीन का तेल डालने के बाद हमें हाथ से इस तरीके से थोड़ा सा ऐसे कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद हमें फिर से इसको सप्लाई देके चलाना है। तो हम थोड़ी देर इसको इसी तरीके से चलाएंगे। ये देख सकते हो कि इस तरीके से सप्लाई देने के बाद अब ये जो motor है ज़्यादा शोर नहीं मचा रही, हल्की आवाज़ तो कर रही है लेकिन उतनी ज़्यादा आवाज़ नहीं कर रही है। तो इस तरीके से अगर आपके पास भी कोई इस टाइप की motor हो और वो धीरे-धीरे घूम रही है या रुक-रुक के घूम रही है या ज़्यादा आवाज़ कर रही है, तब तो आपको इस टाइप का मशीन का तेल डालना है। और अगर आपकी motor बिल्कुल भी काम नहीं कर रही है तो आपको इसको खोलना है और जो मैंने आपको कार्बन बताया है कि इसकी पत्ती के नीचे जो कार्बन होता है वो साफ़ करना है और motor के अंदर जो कार्बन होता है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था, उनको दोनों को आपको अच्छे तरीके से कार्बन को साफ़ करना है और पत्ती का ध्यान रखना है कि पत्ती आपकी मुड़े ना, ठीक है। हिसाब से आपको हल्के से ब्लेड से साफ करके दोबारा से फिट कर देना है, आपकी motor बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम करने लगेगी। तो यहाँ पे हमने इस motor को बड़े ही आराम से रिपेयर कर लिया है। अगर आपके पास भी इस टाइप की कोई motor है और वो काम नहीं कर रही तो आप इस तरीके से अपनी motor को रिपेयर कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।